हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। साथियों, राजनीति विज्ञान या नागरिक शास्त्र की अध्यायवार प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत हम लेकर के आए हैं प्रैक्टिस सेट नंबर चार, जिसके अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट वन, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, gicpravakta, government degree college, assistant professor, केंद्रीय विद्यालय संगठन और यूजीसी नेट जेआरएफ परीक्षाओं के साथ साथ सभी राज्यों में होने वाली फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी रहने वाली है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोग वीडियो को अंत तक देखेंगे और प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। तो आइए साथियों, अध्यायवार प्रैक्टिस सेट नंबर चार का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं और डिस्कस करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये कलेक्शन। पहला प्रश्न है दोस्तों, लॉक का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Germany, option B Britain, option C यूनान और ऑप्शन डी इटली। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, लॉक का जन्म ब्रिटेन में हुआ था और जॉन लॉक को उदारवाद का जनक कहा जाता है और जॉन लॉक ने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत का प्रतिपादन भी किया था और लॉक ने व्यक्ति के तीन प्राकृतिक अधिकारों का वर्णन भी किया है। आप सभी को बताना है लॉक के द्वारा सुझाए गए तीन प्राकृतिक अधिकार कौन-कौन से हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, लॉक किस समस्या का हल चाहता था? ऑप्शन ए राज्य को आदर्श बनाना, ऑप्शन बी आदर्श व्यवस्था को न्यायसंगत बनाना, ऑप्शन सी राज्य की स्थापना करना और ऑप्शन डी राजतंत्र की स्थापना करना। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, लॉक चाहता था कि आदर्श सुव्यवस्था को न्यायसंगत बनाया जाए और इसीलिए उसने न्याय के सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया है और जो उसकी पुस्तक रिपब्लिक के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, यह किसने कहा है कि लॉक कुलीन तंत्र का नायक था? Option A Barker, option B Dunning, option C Weber और option D Acton. Right answer आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एक्टन महोदय ने कहा है कि लॉक कुलीन तंत्र का नायक था। अगला प्रश्न है, व्यवस्थापिका राज्यसभा का व्यवस्थापिका सभा राज्य का प्राण है, यह विचार किसका है? Option A Hobbes, option B Locke, option C Rousseau और option D Grotius. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। व्यवस्थापिका सभा को राज्य का प्राण कहा है लॉक महोदय ने। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन अद्वैतवादी दार्शनिक था? Option A Hegel, option B Green, option C Marx, option D Bentham. Right answer आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, हीगल एक अद्वैतवादी दार्शनिक था और इसी ने जो कहा है कि राज्य जो है पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य के लिए कॉमनवेल्थ शब्द का प्रयोग किसने किया है? Option A Hobbes, option B Locke, option C Rousseau और option D Spencer. Right answer आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। हॉब्स ने अपने सामाजिक समझौते सिद्धांत के अंतर्गत राज्य के लिए कॉमनवेल्थ शब्द का प्रयोग किया है और हॉब्स की प्रसिद्ध पुस्तक जो है उसका नाम लेवियाथन है। वहीं हॉब्स, लॉक, रूसो तीनों जो हैं राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत से जुड़े हुए विचारक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, रूसो ने सामाजिक समझौते के सिद्धांत को किस पुस्तक में व्याख्यायित किया है? Option A the Social Contract, option B Origin of the Species और option C the Modern State और option D Das Kapital. Right answer आपका होगा option number A the Social Contract में रूसो ने अपनी राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत को व्याख्यायित किया है। दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की एक प्रसिद्ध पुस्तक है और इस ऑप्शन का राइट आंसर आपको कमेंट करना है कि द मॉडर्न स्टेट किस विचारक की पुस्तक है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, आधुनिक काल का प्रथम उपयोगितावादी आप किसे मान सकते हैं? Option A Bentham, option B Locke, option C Hobbes और option D Hegel. Right answer option number C होगा। आधुनिक काल का प्रथम उपयोगितावादी विचारक जो है हम हॉब्स को मान सकते हैं। अगला प्रश्न है, कौन वैध संप्रभुता को मान्यता दे दिए बिना राजनीतिक संप्रभुता को मान्यता देता है? Option A Rousseau, option B Green, option C Bonda और option D Locke. Right answer option number C होगा। बोंदा जो है वो वैध संप्रभुता को मान्यता दिए बिना राजनीतिक संप्रभुता को मान्यता देते हैं। अगला प्रश्न है, मात्र वैध संप्रभुता को मान्यता कौन देता है? Option A Bonda, option B Rousseau, option C Hobbes और option D Laski. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लाक ट्रस्ट शब्द का प्रयोग कितनी बार करता है? ऑप्शन ए एक बार, ऑप्शन बी दो बार, ऑप्शन सी कई बार और ऑप्शन डी एक बार भी नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लाक ट्रस्ट शब्द का प्रयोग कई बार करता है। अगला प्रश्न है, राज्य का विरोध सदा बहुमत की स्वीकृति से हो, यह विचार किससे संबंधित है? Option A Hobbes, option B Locke, option C Grotius और option D Rousseau. Right answer आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, यह कथन लाक महोदय से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, लाक के मत में निरपेक्ष शक्तियां कहाँ रहती हैं? ऑप्शन ए समुदाय में, ऑप्शन बी राज्य में, ऑप्शन सी राजा में, ऑप्शन डी इस संबंध में लाक जो है अस्पष्ट रहा है। Right answer option number A होगा। लाक के मत में निरपेक्ष शक्तियां जो हैं उस समुदायों में रहती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न है दोस्तों, किस विचारक का कथन है कि लाख की जंजीर में नियंत्रण की कड़ी प्राकृतिक विधि है? Option A Dunning, option B Weber, option C Vaughan और option D Rousseau. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वाहन का ये कथन है कि लाख की जंजीर में नियंत्रण की कड़ी प्राकृतिक विधि है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विधि जनता की इच्छा है, यह कथन किसका है? Option A Locke, option B Laski, option C Rousseau और ऑप्शन डी ह्यूगो ग्रोशियस का। और राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, यह कथन लॉक महोदय का है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 16 है, रूसो ने जनहित का सिद्धांत किससे ग्रहण किया था? Option A Hobbes, option B T H Green, option C Locke और ऑप्शन डी बोंदा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रूसो ने जनहित का सिद्धांत लॉक से एडॉप्ट किया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस धर्म के प्रसार से देवी सिद्धांत पुनः स्थापित हुआ? ऑप्शन ए यहूदी धर्म, ऑप्शन बी मुस्लिम धर्म, ऑप्शन सी ईसाई धर्म और ऑप्शन डी हिंदू धर्म। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, ईसाई धर्म के प्रसार से राज्य की उत्पत्ति का देवी सिद्धांत जो है वो पुनः स्थापित हुआ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन देवी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? Option A Robert Filmer, option B Saint Ambrose, option C Saint Augustine और option D Gents. Right answer आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। जेंट्स जो हैं वो राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत के समर्थकों के अंतर्गत नहीं आते हैं और Robert Filmer, Saint Ambrose, Saint Augustine और भारतीय विचारकों में जो आपके मनु है, जिनकी प्रसिद्ध पुस्तक मनु स्मृति है, वो सभी राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत के समर्थकों के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, यह किसने कहा है कि राजा को प्रजा पर शासन करने का असीमित अधिकार है? Option A Plato, option B Saint Paul, option C Green, option D Hobbes. Right answer होगा option number B, Saint Paul ने कहा है कि राजा को प्रजा पर शासन करने का असीमित अधिकार है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्त, राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत की मान्यता के अनुसार राज्य क्या है? ऑप्शन ए राज्य ईश्वर की सृष्टि है, ऐसा केवल दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत मानता है। ऑप्शन बी राज्य शक्ति की चरम परिणित है, यह राज्य की उत्पत्ति का शक्ति सिद्धांत मानता है, यह भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी राज्य मानव इतिहास के एक निरंतर विकास का परिणाम है और ऑप्शन डी राज्य परिवार में उद्धृत है, तो यह भी गलत हो जाएगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। राज्य की उत्पत्ति का विकासवादी सिद्धांत, जिसे ऐतिहासिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, यह मानता है कि राज्य मानव इतिहास के एक निरंतर विकास के परिणाम स्वरूप अस्तित्व में आया। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विकासवादी सिद्धांत के अनुसार राज्य क्या है? ऑप्शन ए एक प्राकृतिक संस्था है, ऑप्शन बी निर्मित संस्था है, ऑप्शन सी ईश्वरजन्य संस्था है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। विकासवादी सिद्धांत के अनुसार राज्य एक प्राकृतिक संस्था है जिसका सने सने समय काल के अनुसार विकास हुआ है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक विकास सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा तत्व राज्य के विकास में सहायक नहीं है? ऑप्शन ए रक्त संबंध, ऑप्शन बी धर्म, ऑप्शन सी शक्ति और ऑप्शन डी राजनीतिक संघर्ष। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। राज्य के विकासवादी सिद्धांत जो है वो ये मानता है कि राज्य की उत्पत्ति में राजनीतिक संघर्ष किसी भी तरीके से सहायक नहीं है। अगला प्रश्न है, राज्य के विकास में सामाजिकता की प्रवृत्ति, रक्त संबंध, धर्म, शक्ति, आर्थिक कारण एवं राजनीतिक चेतना को आधार मानता है, यह राज्य का कौन सा सिद्धांत है? ऑप्शन ए आपका हो जाएगा विकासवादी सिद्धांत, ऑप्शन बी शक्ति का सिद्धांत और ऑप्शन सी देवी सिद्धांत, ऑप्शन डी समाजवादी सिद्धांत। राइट आंसर आप लोग कमेंट करें इसका फटाफट क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा फटाफट, आप राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये सारी चीजें राज्य की उत्पत्ति का विकासवादी सिद्धांत मानता है। अगला प्रश्न है कि राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के अनुसार मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। ऑप्शन बी मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है। Option number C, option number C दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उपयुक्त दोनों। अगला प्रश्न है, विकासवादी सिद्धांत एक है। ऑप्शन ए वैज्ञानिक सिद्धांत है, ऑप्शन बी आर्थिक सिद्धांत है, ऑप्शन सी मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है और ऑप्शन डी सामाजिक सिद्धांत है। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक मनो एक वैज्ञानिक सिद्धांत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने राज्य की उत्पत्ति में राजनीतिक चेतना के तत्व को सर्वाधिक महत्वपूर्ण बताया है? Option A Gilchrist, option B Garner, option C MacIver और option D Marx. Right answer आपका होगा ऑप्शन नंबर ए गिलक्राइस्ट ने राज्य की उत्पत्ति में राजनीतिक चेतना के तत्व को सर्वाधिक महत्वपूर्ण बताया है। वहीं गार्नर महोदय के द्वारा राज्य की सर्वश्रेष्ठ परिभाषा दी गई है और कार्ल मार्क्स जो हैं वो मार्क्सवाद के जनक, वैज्ञानिक समाजवाद के जनक माने जाते हैं, जिसे मार्क्सवाद के नाम से भी जाना जाता है। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक दास कैपिटल है। अगला प्रश्न है, विकासवादी सिद्धांत एक कैसा सिद्धांत है? ऑप्शन ए तार्किक सिद्धांत है, ऑप्शन बी यथार्थवादी सिद्धांत है, ऑप्शन सी वैज्ञानिक सिद्धांत है और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सत्य है। तो right answer option number D होगा। अगला प्रश्न है, रिचर्ड हुकर ने संविदा सिद्धांत को किस सदी में मान्यता दी? ऑप्शन ए सोलहवीं, ऑप्शन बी सत्रहवीं, ऑप्शन सी चौदहवीं, ऑप्शन डी पंद्रहवीं। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए सोलहवीं शताब्दी में रिचर्ड हुकर ने संविदा सिद्धांत यानी जिसे सामाजिक समझौता सिद्धांत कहते हैं उसे मान्यता दी। अगला प्रश्न है, निम्न में अनुबंधवादी विचारक कौन था? Option A Milton, option B Crabbe, option C Bentham, option D Dunning. Right answer आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, मिल्टन जो है अनुबंधवादी विचारकों में माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, सामाजिक समझौता सिद्धांत से संबंधित ग्रोसियस की पुस्तक का नाम क्या है? ऑप्शन ए The state and nation, option B nature of the state, option C statesman और option D on the law of war and peace. Right answer आपका होगा option number D on the law of war and peace जो है वो सामाजिक समझौता सिद्धांत से ह्यूगो डी ग्रोशियस के एक प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है। आप सभी लोगों को स्टेटमेंट पुस्तक किसके है उसका नाम कमेंट करके बताना है। अगला प्रश्न है, सामाजिक समझौते के अनुसार आदिम अवस्था किस प्रकार की थी? ऑप्शन ए असामाजिक, ऑप्शन बी सामाजिक, ऑप्शन सी आधुनिक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। Right answer option number A है। सामाजिक समझौते सिद्धांत के विचारकों का ये मानना है कि राज्य की उत्पत्ति से पहले व्यक्ति प्राकृतिक अवस्था में रहता था, जो कि पूरी तरीके से आज असामाजिक ये जो है अवस्था थी। अगला प्रश्न है, हॉब्स कहाँ का विचारक था? Option A Germany, option B France, option C यूनान, ऑप्शन डी इंग्लैंड। और राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। हॉब्स जो है इंग्लैंड का विचारक था और हॉब्स ने अपने जन्म के बारे में कहा था कि आर्मेडा के समय में मेरी माँ ने दो जुड़वाओं को जन्म दिया था, मैं और मेरा भय एक साथ मतलब उत्पन्न हुए थे। अगला प्रश्न है, एलिमेंट्स ऑफ लॉ किसकी पुस्तक है? ऑप्शन ए आपका है लॉक, ऑप्शन बी ग्रोशियस और option D Rousseau. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, एलिमेंट्स ऑफ लॉ हॉब्स की पुस्तक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस सिद्धांत के प्रतिक्रिया स्वरूप सामाजिक संविदा सिद्धांत का जन्म हुआ? ऑप्शन ए शक्ति का सिद्धांत, ऑप्शन बी विकासवादी सिद्धांत और ऑप्शन सी दैवी सिद्धांत और ऑप्शन डी, डी अस्तित्ववादी सिद्धांत। Right answer option number C होगा। राज्य की उत्पत्ति के सबसे प्राचीन सिद्धांत दैवी सिद्धांत की प्रतिक्रिया स्वरूप सामाजिक संविदा सिद्धांत का जन्म हुआ और सामाजिक संविदा सिद्धांत की प्रतिक्रिया के स्वरूप राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत का उदय होता है, जो वर्तमान में सर्वमान्य सिद्धांत है। अगला प्रश्न है, राज्य एक प्राकृतिक एवं स्वाभाविक संस्था, यह कथन किसका है? Option A Plato, option B संत ऑगस्टाइन का, ऑप्शन सी अरस्तु का, ऑप्शन डी रूसो का। और राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, यह कथन अरस्तु महोदय का है, जो राज्य को एक प्राकृतिक एवं स्वाभाविक संस्था मानते हैं। ऑप्शन अगला प्रश्न है, हॉब्स ने मानव स्वभाव का प्रधान तत्व क्या बताया है? ऑप्शन ए विवेक, ऑप्शन बी भावना, ऑप्शन सी स्वार्थ और option D Smriti. Right answer option number C है, हॉब्स ने मानव स्वभाव के प्रधान तत्व के रूप में स्वार्थ को जो है चिन्हित किया है। अगला प्रश्न है, सामाजिक समझौते का सिद्धांत निम्न में से किस पर आधारित है? ऑप्शन ए संविधानवाद पर, ऑप्शन बी व्यक्तिवाद पर, ऑप्शन सी मार्क्सवाद पर और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सामाजिक समझौता सिद्धांत व्यक्तिवाद पर आधारित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस विचारक ने सबसे पहले समझौतावादी सिद्धांत की व्याख्या की? Option A Richard Hooker, option B Althusius, option C Bonta और option D Melgold. Right answer आपका होगा option number A, Richard Hooker ने सर्वप्रथम जो है समझौतावादी सिद्धांत की व्याख्या की थी। अगला प्रश्न है, संविदा सिद्धांत किस विचारधारा पर अवलंबित है? ऑप्शन ए समाजवाद पर, ऑप्शन बी बहुलवाद पर, ऑप्शन सी व्यक्तिवाद पर और ऑप्शन डी राष्ट्रवाद पर। Right answer option number C होगा, संविदा सिद्धांत जो है वो व्यक्तिवाद की विचारधारा पर अवलंबित है। अगला प्रश्न है, संविदा सिद्धांत किस प्रकार का सिद्धांत है? तो right answer option number B हो जाएगा। ये सॉरी बी नहीं होगा, इसका पढ़ते हैं। संविदा सिद्धांत किस प्रकार का सिद्धांत है, किस पर आधारित नहीं पूछा गया, आधारित पूछा गया था तो व्यक्तिवाद हमने टिक किया था इस प्रश्न में। इसमें पूछा गया किस प्रकार का सिद्धांत है, तो ऑप्शन ए राष्ट्रवादी, ऑप्शन बी व्यक्तिवादी और ऑप्शन सी निरंकुशतावादी और ऑप्शन डी उदारवादी। तो right answer option number D होगा, ये पूरी तरीके से उदारवादी सिद्धांत पर आधारित है। अगला प्रश्न है, थॉमस हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक नियमों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन ए अत्यल्प, ऑप्शन बी असंख्य, ऑप्शन सी एक या दो, ऑप्शन सी डी ग्यारह से उन्नीस तक। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक नियमों की संख्या ग्यारह से उन्नीस तक थी। अगला प्रश्न है, दैवी सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन ए लुई चौदहवें ने, ऑप्शन बी लूथर ने, ऑप्शन सी काल्विन ने, ऑप्शन डी जेम्स प्रथम ने। Right answer option number D होगा। राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत के प्रतिपादकों में जेम्स प्रथम का नाम प्रमुख रूप से लिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में किस प्रकार का न्याय व्याप्त था? ऑप्शन ए दैवी न्याय, ऑप्शन बी प्राकृतिक न्याय, ऑप्शन सी विवेकपूर्ण न्याय, ऑप्शन डी मत्स्य न्याय। और राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति पूरी तरीके से बर्बर, असभ्य, स्वार्थी, लालची, झगड़ालू था और वो उस समय केवल और केवल मत्स्य न्याय व्याप्त था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हॉब्स के मतानुसार संविदा द्वारा किसकी स्थापना होती है? ऑप्शन ए राज्य की, ऑप्शन बी समाज की, ऑप्शन सी समुदाय की और ऑप्शन डी समाज, राज्य एवं शासन तीनों की। राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं हॉब्स ने केवल एक ही समझौते की बात की थी, उसी के सम, समाज, राज्य और शासन तीनों की उत्पत्ति होती है। अगला प्रश्न है, हॉब्स किसका समर्थक था? ऑप्शन ए जनतंत्र का, ऑप्शन बी राजतंत्र का, ऑप्शन सी अधिनायक तंत्र का और ऑप्शन डी फांसीवादी तंत्र का। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, हॉब्स जो है राजतंत्र का समर्थक था। अगला प्रश्न है, रूसो ने क्या नारा दिया था? ऑप्शन ए राज्य को संपूर्ण सत्ता, ऑप्शन बी योग्यतम की विजय, ऑप्शन सी प्रकृति की ओर लौटो और ऑप्शन डी अस्तित्व के लिए संघर्ष। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, रूसो का प्रसिद्ध स्लोगन है प्रकृति की ओर लौटो। किस भारतीय विद्वान ने यह कहा था वेदों की ओर लौटो? उसका नाम कमेंट करना है, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विचारकों में से किसे लोकतंत्र एवं तानाशाही का दार्शनिक जनक का माना जा सकता है? Option A Rousseau, option B Plato, option C T H Green और option D Bonda. Right answer क्या होगा? आप सभी लोग कमेंट करें फटाफट। Right answer option number A.
कि अगला प्रश्न है दोस्तों, सीमित सरकार का प्रथम आधुनिक प्रतिपादक है। Option A Rousseau, option B Locke, option C Bentham और option D G S Mill. Right answer option number B होगा लॉक। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक अवस्था निरंतर युद्ध की अवस्था थी, यह कथन किसका है? Option A Hobbes, option B Locke, option C Rousseau, option D Bentham. और राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, ये स्टेटमेंट हॉब्स महोदय का है। अगला प्रश्न है, लॉक किस क्रांति का मसीहा कहलाता है? ऑप्शन ए सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति का, ऑप्शन बी सोलह सौ अट्ठासी की इंग्लैंड की क्रांति का, ऑप्शन सी सत्रह सौ छिहत्तर की अमेरिका की क्रांति का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा सोलह सौ अट्ठासी की इंग्लैंड की क्रांति, जिसे रक्तहीन क्रांति, शांतिपूर्ण क्रांति, गौरवपूर्ण क्रांति के नाम से और शानदार क्रांतियों के नाम से जाना जाता है। इसे जो है इसी क्रांति का मसीहा लॉक को कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसका कथन है कि सब शक्तियां ईश्वर की ही शक्तियां हैं? Option A Figes, option B Sant Aquinas, option C Saint Paul और option D Augustine. Right answer option number C होगा, ये स्टेटमेंट सेंट पॉल का है। अगला प्रश्न है, दैवी सिद्धांत के प्रमुख आलोचकों में कौन शामिल नहीं है? Option A Figes, option B Grotius, option C Voltaire और ऑप्शन डी हॉब्स। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वाल्टियर जो है दैवी उत्पत्ति के सिद्धांत के आलोचकों में सम्मिलित नहीं है। अगला प्रश्न है, दैवी सिद्धांत के प्रतिपादन से संबंध रचना पैट्रियार्क किसकी है? ऑप्शन ए देखते हैं, जेम्स प्रथम, option B Robert Filmer, option C Calvin और option D Luther. Right answer आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पैट्रियार्क पुस्तक रॉबर्ट फिल्मर महोदय की है। और आपको बता दें, सम, सामाजिक समझौता सिद्धांत के तीन प्रमुख विचारक हॉब्स, लॉक, रूसो में से किस एक विचारक ने इसकी पुस्तक पैट्रियार्क की आलोचना की है और राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। इसको मैंने डिटेल्ड में आप सभी को थ्योरेटिकल क्लासेस के अंतर्गत डिस्कस किया है। आप सभी लोगों ने अगर अभी तक चैनल पर जाकर के थ्योरेटिकल क्लासेस की प्लेलिस्ट को विजिट नहीं किया तो प्लीज़ वहां जरूर चेकआउट करें और वहां आप सभी लोग बहुत बेहतर तैयारी कर सकते हैं उन सभी चीज़ों को पढ़ते हुए। अब बात कर लेते हैं दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत कैसा सिद्धांत है। ऑप्शन एक धार्मिक सिद्धांत है, ऑप्शन बी एक राजनीतिक सिद्धांत है, ऑप्शन सी एक वैज्ञानिक सिद्धांत है, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? राज्य की उत्पत्ति, दैवी उत्पत्ति का जो सिद्धांत है वो किस तरीके का सिद्धांत है? यह बहुत इजी क्वेश्चन हो गया, इसको हम नहीं बताएंगे। आप सभी लोग इस प्रश्न का आंसर हमको कमेंट करें, ऑफलाइन में उसको हम देखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की आज्ञा का पालन करना प्रत्येक मनुष्य का धर्म है, यह कथन किसका है? Option A Calvin, option B Zwingli, option C Luther और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। Right answer option number D होगा, ये कथन उपयुक्त सभी विचारकों से संबंधित है। अब अगला प्रश्न है, राजा तथा ईश्वर में इतनी समानता है कि यह कहना उचित है कि राजा ईश्वर है, किसने कहा है? ऑप्शन ए जेम्स प्रथम, option B sir Henry Mann, option C Jacques, option D Saint Paul. और राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। जेम्स प्रथम ने कहा है कि राजा और ईश्वर में इतनी समानता है कि राजा को ही ईश्वर मान लिया जाता है। अगला प्रश्न है, राज्य के दैवी उत्पत्ति सिद्धांत के अनुसार राज्य का निर्माण किस तरीके से हुआ है? ऑप्शन ए राजा द्वारा किया गया है, ऑप्शन बी ईश्वर द्वारा किया गया है, ऑप्शन सी मतदान से हुआ है, ऑप्शन डी पोप द्वारा किया गया है। Right answer option number B होगा, ईश्वर के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत किस सदी में सर्वाधिक प्रचलित था? ऑप्शन ए सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी, ऑप्शन बी सातवीं से आठवीं शताब्दी, ऑप्शन सी नौवीं से दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी और ऑप्शन डी पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। राज्य की उत्पत्ति का दैवी सिद्धांत सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में सर्वाधिक प्रचलित था। अगला प्रश्न है, किस शासक ने दैवी सिद्धांत से प्रेरणा लेते हुए यह घोषित किया कि मैं ही राज्य हूँ? ऑप्शन ए लुई चौदहवें, ऑप्शन बी लुई अठारहवें, ऑप्शन सी जेम्स प्रथम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लुई चौदहवें ने कहा था कि मैं ही राज्य हूँ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे दैवी सिद्धांत के प्रबल समर्थकों में शामिल नहीं किया जा सकता है? Option A James, option B Bossuet, option C Robert Filmer और ऑप्शन डी गिलक्राइस्ट। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, गिलक्राइस्ट महोदय को दैवी सिद्धांत के समर्थकों में सम्मिलित नहीं किया जा सकता है। इनका नाम राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत के साथ जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, किसने दैवी सिद्धांत की घोर निंदा की थी? Option A Richard Hooker, option B Plutarch, option C Gilchrist, option B Gilchrist, option C Plutarch और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रिचर्ड हुकर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सर्वप्रथम दैवी सिद्धांत का समर्थन किसने किया था? ऑप्शन ए यूनानियों ने, ऑप्शन बी यहूदियों ने, ऑप्शन सी हिंदुओं ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। Right answer option number B हो जाएगा, सर्वप्रथम दैवी सिद्धांत का समर्थन यहूदियों के पवित्र ग्रंथ में देखने को मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, किस धर्म ग्रंथ में राज्य को एक मानवीय संगठन बताया गया है? Option A New Testament, option B Old Testament, option C Mahabharata और option D Gita. Right answer इसका क्या होगा? Right answer option number A होगा, न्यू टेस्टामेंट। अनेक परिवारों के सहयोग को गांव कहा जाता है, यह कथन किसका है? Option A Plato, option B अरस्तु, option C Polybius, option D Stoics. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, ये कथन अरस्तु का है। अगला प्रश्न है, पितृ प्रधान परिवार प्रणाली का विस्तृत अध्ययन किसने प्रस्तुत किया है? ऑप्शन ए जेंक्स ने, option B sir Henry Mann ने, ऑप्शन सी बेसिफेन ने, ऑप्शन डी स्टीफन ने। राइट आंसर आपका क्या होगा? Option number B sir Henry Mann ने पितृ प्रधान परिवार प्रणाली का विस्तृत अध्ययन प्रस्तुत किया है और इनका नाम जो है राज्य की उत्पत्ति के अंतर्गत परिवार के सिद्धांतों में पितृसत्तात्मक सिद्धांत के साथ जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पितृसत्तात्मक सिद्धांत का समर्थक नहीं था? ऑप्शन ए अरस्तु, option B Henry Mann, option C Digby, option D Sukrat. Right answer option number D है, सुकरात जो है पितृसत्तात्मक सिद्धांत के समर्थक नहीं थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने पितृ सिद्धांत की आलोचना नहीं की है? Option A McLennan, option B Jenks, option C Morgan, option D Leacock. Right answer आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, लिकाक ने पितृसत्तात्मक सिद्धांत की आलोचना नहीं की है। अगला प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति संबंधी मातृसत्तात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? ऑप्शन ए मैकलेनन ने, ऑप्शन बी जेंक्स ने, ऑप्शन सी मार्गन ने, ऑप्शन डी हेनरी मैन ने। Right answer option number B होगा, मातृसत्तात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन जेंक्स ने किया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन मातृसत्तात्मक सिद्धांत का समर्थक नहीं है? Option A De Morgan, option B Magellan Lenan, option C Gardner, option D Jenks. Right answer option number C होगा, गार्नर ने मातृसत्तात्मक सिद्धांत की समर्थन नहीं किया है। अगला प्रश्न है, परिवार सिद्धांत के आधुनिक पक्षकारों में से एक कौन है? Option A R M MacIver, option B Gilchrist, option C Garner, option D Willoughby. Right answer option number A होगा, परिवार सिद्धांत के आधुनिक पक्षकारों में मैकाइवर का नाम लिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी विचार शक्ति सिद्धांत का समर्थन नहीं है? Option A Ratzenhofer, option B MacIver, option C Jenks और ऑप्शन डी वार्ड। यानी राज्य की उत्पत्ति के शक्ति का सिद्धांत का समर्थन किस विचारक ने नहीं किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैकाइवर ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न है वह संघर्षों के तथ्य पर बल देने वाला शक्ति सिद्धांत का समर्थक अग्रणी विचारक कौन है? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए है Seeley, option B Bryce, option C Gumplowicz, option D Barker. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गम्पलोविच। अगला प्रश्न है, किसने शक्ति को नैतिक बताते हुए राज्य को शक्ति का समरूपी बताया है? Option A Treitschke, option B Leacock, option C MacIver और option D Gilchrist. Right answer आपका होगा ऑप्शन नंबर ए ट्रीट्सके या त्रीट्सके कह सकते हैं आप, इन्होंने शक्ति को नैतिक बताते हुए राज्य को शक्ति का समरूपी बताया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन शक्ति सिद्धांत का समर्थक नहीं है? इन चीजों को प्रश्न पर बहुत ध्यान रखना, ये नहीं शब्द कई बार आता हुआ क्वेश्चन हम सभी का गलत करवा देता है। ऑप्शन ए है Ratzenhofer, option B Simmel, option C Ismail और option D Bosanquet. Right answer option number D हो जाएगा, बोसांके जो है शक्ति सिद्धांत के समर्थक नहीं है। अगला प्रश्न है, शक्ति सिद्धांत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्षधर कौन है? Option A Jenks, option B Oppenheimer, option C Ward और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ओपेनहाइमर। अगला प्रश्न है दोस्तों, शक्ति सिद्धांत का निम्न में से कौन आलोचक नहीं है? Option A Kant, option B Green, option C Hegel और ऑप्शन डी मैकाइवर। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये जो है शक्ति सिद्धांत के आलोचक नहीं है। अगला प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति विषयक प्राकृतिक सिद्धांत की आलोचना किसने की है? ऑप्शन ए सोफिस्टों ने, ऑप्शन बी आधुनिक विचारकों ने, ऑप्शन सी दोनों ने, ऑप्शन डी किसी में नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। राज्य की उत्पत्ति के प्राकृतिक सिद्धांत की आलोचना सोफिस्टों और आधुनिक विचारक दोनों ने की है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की उत्पत्ति का आधुनिक सिद्धांत कौन सा है? ऑप्शन ए शक्ति का सिद्धांत, ऑप्शन बी संविदा सिद्धांत, ऑप्शन सी विकासवादी सिद्धांत और ऑप्शन डी मार्क्सवादी सिद्धांत। Right answer option number C होगा, विकासवादी सिद्धांत जो है वो राज्य की उत्पत्ति का आधुनिक सिद्धांत है, जिसे राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। राज्य की उत्पत्ति का सर्वमान्य सिद्धांत कौन सा है? ऑप्शन ए शक्ति का सिद्धांत, ऑप्शन बी दैवी सिद्धांत, ऑप्शन सी पैतृक सिद्धांत और ऑप्शन डी विकासवादी या ऐतिहासिक सिद्धांत। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, दैवी सिद्धांत का मुख्य शत्रु अनुबंध सिद्धांत कौन सा ए, सिद्धांत था? यह कथन है। Option A Garner, option B Weber, option C Gilchrist का, ऑप्शन डी लॉर्ड एक्टन का। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यह कथन गिलक्राइस्ट का है। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न देखते हैं दोस्तों। तो अंतिम प्रश्न है, लॉक ने प्राकृतिक अवस्था में मानव स्वभाव को कैसा माना है? ऑप्शन ए झगड़ालू, ऑप्शन बी अंशतः स्वार्थी, ऑप्शन बी शांतिपूर्ण व सद्भावपूर्ण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लॉक ने प्राकृतिक अवस्था में मानव स्वभाव को पूरी तरीके से शांतिपूर्ण एवं सद्भावपूर्ण एवं व्यवहार कुशल माना है। अब साथियों आपको पहचानना कैसे है, यहाँ से एक क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में आपके पूछ ही लिया जाता है, तो आप सभी को ये ध्यान रखना है कि हमेशा इस तरह चीजों को समझ के चलना है। अगर केवल बुरे पक्षों का वर्णन कर रहा है तो हाब्स है, केवल अच्छे पक्षों का वर्णन कर रहा है तो लाक है, अच्छे और बुरे पक्षों का वर्णन कर रहा है तो वो रूसो हो जाएंगे। इतनी सी चीज समझ लें, आपका एक नंबर किसी भी एग्जाम में आप सभी के जाने वाला नहीं है। तो साथियों ये था आज का वीडियो, जिसके अंतर्गत हमने राज्य की उत्पत्ति के सभी सिद्धांतों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हुए 81 क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। इसमें के रेस्ट जो यानी शेष क्वेश्चंस हैं लगभग 75 प्लस, उनको आगे के पार्ट में आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट टू लेकर के। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी की तैयारी अच्छी और बेस्ट हो, आप सभी का एग्जाम बहुत बेहतर निकले, इसी उम्मीद के साथ मिलेंगे फिर अगली वीडियो में।